तो अब सबको इसकी भनक तो लगी ही गई होगी कि ड्रेगन बूल सूपर का वैब ऐनी में हमें इस साल साइट से देखने के लिए मिल सकता है जिसका फैंस काफी समय से वेट तो कर ही रहे हैं और साथ ही सब ये जानना चाहते हैं कि आखिर ये वैब ऐनी में है क्या और इसकी स्टॉरी क्या हो सकती है इस ड्रेगन बूल सूपर के वैब ऐनी में में हमें क्या देखने मिल सकता है क्या वो सेयन आर्क हो सकता है या एंजल से जोड़ी कोई कहानी या बीरस या बाकी God of destruction से जोड़ी कोई कहानी या उन मिटाएगए जह यूनिवर्सों की कहानी जिसके ब वीडियो में तुम्हें मजा आने वाला है इसलिए लास तक बने रहना और वीडियो जहां भी तुम्हें पसंद आए तो लाइक कर देना तो देखो कुछ लीक्स और रूमर्स के चलते हमें ये तो पता लगी गया है कि ड्रैगन बॉल सूपर का वैब एनी में हमें इस साल दे देखी है उसमें तुम्हें पताई है कि अभी काफी बातों पर काफी चीजों पर हमें सही से कोई कहानी या आर्क अभी तक हमें नहीं दिखाई गई है जैसे कि पहले अगर सेयन आर्क के बारे में ही सोचे तो सेयन्स के बारे में हमें अभी तक जितना भी दिखाया गया है वो गोकू, वेजीटा और ब्रोली के रिलेटेड ही रहा है जिसमें सही माइने में सेयन ट्राइब के बारे में हमें अभी भी सही से नहीं बताया गया है जैसे कि आखिरिन सेयन्स की सुरुवात कैसे हुई थी और ये सब कैसे रहते आये हैं इनका पहला प्लैनेट किस तरह से तबाह हुआ था और जब वो हुआ था तो इन्होंने अपनी दूसरी सुरुवात कैसे की इन्होंने नई प्लैनेट पर जीना किस तरह से सुरू किया और क्या सच में किंग वेजीटा ही सबसे पावरफुल था और King Vegeta से पहले कौन प्लैनेट पर रास करता आया है और ये Saiyans अपने समय में Frieza और उसके बाप से क्यों डरते आया है और उनकी क्यों सुनते थे और उस प्लैनेट पर Bardock कितना पावरफुल Saiyan था और Bardock के बारे में तुमने ग्रेनोला आर्क में थोड़ा देखा ही था कि वो बाकी Saiyan से काफी ज़्यादा पावरफुल था जिसने वो फेक मून अटैक को भी बनाया था जिससे Saiyans कभी भी अपने ओजारू फॉर्म में जा सकते हैं तो Bardock को इतना सब आने के बाद भी वो क्य एक Simple ही Warrior था और उसकी Family क्या थी वो किस तरह से Family में जीता आया था और उसकी असल कहानी है क्या और इन Saiyans को आखिर Warriors का Tribe क्यों कहा जाता है आखिर ये नाम इन्हें दिया किसने है और सबसे अलग तुमने Super Saiyan God के Form को तो देखा ही है और जब हमने वो देखा था तो हमें ये और दिखाया गया था कि ये Super Saiyan God की जो फॉर्म है ये Super Saiyan God की है जो कि काफी लाखो सालों पहले था जिसने इस फॉर्म को बनाया था जिसका नाम हमें यामोशी बताया गया है जिसके बारे में अभी तक तो हमें सही से कुछ भी नहीं बताया गया है तो ये भी एक इनका चाहेगी अब इसके अलावा इन्हें Angels की स्टोरी पर भी एक आर्क बनाना चाहिए जिसमें हमें सब ही Angels के चुनने से बनने तक की स्टोरी को दिखाया जाए जैसे कि तुमने Moro Arc में ही Miras को देखा ही होगा जो की एक Angel ही था लेकिन किसी आम लोगों की तरह ही Space में घूमता और रहता था जहां उसका प्रशिक्षण याने उसकी ट्रेनिंग एक एंजल बनने के लिए कराई जा रही लेकिन अब उसे एक आम गैलक्टिक कॉर्प के तौर पर हमें दिखाया जा रहा है तो सवाल यही बनता है कि इन एंजल को चुना कैसे जाता है चाहिए किसी आम लोग होगा कि वेजीटा को भी एक तरह से गौड ओफ डिस्ट्रक्शन के लिए चुन लिया गया है जैसे की तौपो को चुना गया है और इन्हें गौड ओफ डिस्ट्रक्शन के पावर यूज करने की ट्रेनिंग दी गई है जिसमें वेजीटा उसे थोड़ा सीख भी पाया है और अपनी सेयन होने की वजह से एक फॉर्म में भी ला चुका है तो अब हम ये भी देखना चाहते हैं कि बीरस आखिर गौड ओफ डिस्ट्रक्शन कैसे बना उसे गौड ओफ डिस्ट्रक्शन के लिए कैसे चुना गया और किस तरह के ट्राइब से वो आता है उसकी स्टोर अखिर है क्यों बाकी सभी गौड ओफ डिस्ट्रक्शन उससे चिड़ते हैं और बीरस और चैंपक किस तरह से बड़े हुए हैं उनकी फैमली क्या है क्या उनकी फैमली मेंबर्स भी गौड ओफ डिस्ट्रक्शन से ही आते हैं या वो गौड ओफ डिस्ट्रक्शन रह चुक जाते हैं जहां इनकी भी कभी family थी माबाप थे जिन्होंने इने पाला है जिसकी वजह से इन सभी पर God of destruction के साथ साथ इनकी अपनी खोबिया है अपनी techniques है उधारन के तोर पर टॉपो और वेजीटा को ही देख लो जो कि अलग ट्राइब से आते हैं और अलग-अलग universe में आसा कुछ बीरस के साथ भी होगा जिसे लोग देखना चाहेंगे लोग चानना चाहेंगे कि God of destruction कैसे चुने चाते हैं या यह उब जो है जिसे काफी powerful कहा जा रहा है इसके related भी हमें कोई कहानी अभी तक नहीं दिखाई गई है और अगर तुमने moro arc पड़ा है तो तुमने उसमें उब की थोड़ी सी ही जलक देखी होगी जो कि हमें सिर्फ वही दिखाया गया है और बताया गया है कि वो भी एक बहुत powerful warrior है जिसके बारे में अभी तक तो हमें कुछ भी नहीं बताया गया है तो यह हो सकता है कि उब के related ही कोई story हमें देखने के लिए मिल जाए जि यह भी हो सकता है कि हमें इन दोनों के कुछ adventure galactic force के साथ दिखाया जाए जिसमें यह दोनों अलग-अलग जगा पर अलग-अलग planet पर जा रहे हैं और नए लोगों से मिल रहे हैं और नए villains से लड़ रहे हैं या एक यह भी कहानिया भी रहती है कि हमें जितने 12 universe दिखाये ग गया है और वो 6 universe आखिर कैसे थे उसके बारे में भी हमें नहीं बताया गया है तो यह भी हो सकता है कि हमें उन 6 universe के बारे में हमें बताया जाए जो कि web anime के तोर पर हमें देखने के लिए मिल जाए अब देखो यह सभी मेरी prediction और story देखने की चाहा थी जिसमें मैं इन्हें ए या इस महीने ड्रैगन बोल सूपर के web anime को लेके update आती है तो मैं उसके वीडियो तो बना ही दूँगा ताती अगर तुम उसके related को छोटे मोटे update पाना चाहते हो और मुझे इस्टेग्राम पे भी follow कर सकती हो और चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लेना तो मिलते हैं गली व